दोस्तों जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, मैंने अपने मोबाइल का जो स्क्रीन है वो मैंने अपने एंड्रॉयड टीवी के साथ में शेयर कर रखा है। अगर आपको भी अपने मोबाइल का स्क्रीन अपने टीवी के साथ में शेयर करना है तो इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आना है और यहाँ से आपको सबसे पहले अपने मोबाइल का डाटा और हॉटस्पॉट यहाँ पर आपको ऑन कर लेना है। इतना करने के बाद में अब आपको क्या करना है, आपको अपने टीवी में सबसे पहले इंटरनेट कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर अपने टीवी के रिमोट के बारे में जान लेते हैं। ये लेफ्ट साइड का बटन है और ये अप साइड का बटन है और ये राइट साइड का बटन है और ये डाउन का बटन है और बीच वाले बटन से हम ओके करेंगे। इन सभी बटन को आपको याद रखना है। और यहाँ पर जो एरो वाला बटन दिख रहा है इससे हम बैक करेंगे। अगर मान लीजिए जैसे अप वाले ऑप्शन पे आपको जाना है तो यहाँ पर अप वाला बटन यहाँ पर प्रेस करना है और अप वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको आना है वाईफाई वाले ऑप्शन में, तो यहाँ पर राइट वाला बटन इस तरीके से प्रेस करना है और वाईफाई वाला ऑप्शन अब सेलेक्ट हो जाएगा और बीच वाले बटन से आपको ओके कर देना है। इतना करेंगे उसके बाद में आपका जो वाईफाई वाला ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अभी वाईफाई आपका डिसेबल है तो आपको इसे इनेबल करना है, तो बीच वाला बटन यहाँ पर आपको प्रेस कर देना है और ये इनेबल हो जाएगा। इनेबल होने के बाद में जितना भी अवेलेबल नेटवर्क होगा वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको डाउन वाला बटन इस तरीके से प्रेस करना है और इस तरीके से आप अपने नेटवर्क पे पहुँच जाएंगे और बीच वाले ऑप्शन से आपको इसे ओके कर देना है। उसके बाद में अगर आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन होता है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने हॉटस्पॉट का पासवर्ड इंटर कर देना है। पासवर्ड आपको गलत इंटर नहीं करना है, इस बात को आपको याद रखना है। और पासवर्ड इंटर करने के बाद में यहाँ पर आपका एरो वाला ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पर आपको इस तरीके से राइट वाला बटन प्रेस करके एरो वाले ऑप्शन पे आने के बाद में बीच वाले बटन से ओके कर देना है। इतना करेंगे उसके बाद में आपके टीवी में जो है इंटरनेट वो कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से गूगल होम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। इसे फोर पॉइंट टू का रेटिंग दिया गया है और इसे पचास करोड़ से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड कर रखा है। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है और सिंपली यहाँ पर आपको ओपन कर देना है। अब जब आप ओपन पे क्लिक करेंगे उसके बाद में पेज कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। यहाँ पर गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अगला पेज कुछ इस तरीके का आएगा, अलाउ नोटिफिकेशन का। सिंपली आपको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन को जो है अलाउ कर देना है। अलाउ करेंगे, यहाँ पर गूगल अकाउंट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ओके कर देना है। उसके बाद में आपको पेज कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आपको डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका एंड्रॉयड टीवी जो है वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। सिंपली आपको एंड्रॉयड टीवी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में कास्ट my screen वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, कास्ट स्क्रीन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, स्टार्ट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप स्टार्ट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तुरंत आपके मोबाइल का जो स्क्रीन है वो आपके टीवी में शेयर हो जाएगा।